अरो मारो! उनके द्वारा उस हिस्ट्री शीटर को दोड़ा के पकड़ लिया गया उन्हें प्रशस्री पत्रे से सम्मानित भी किया जा रहा है सच में यूपी पुलिस गजब है आए दिन जो कारणामें यहां देखने को मिलते हैं शायद ही कहीं मिलते हों आपको याद होगा लगबग दो साल पहले संभल में मुठवेर के दवरान एक पुलिस बाले ने मुझ से ठाय ठाय की आवाज निकाली थी लेकिन अब हमीरपूर पुलिस का एक और कारणामा सामने आया है यहां एक दरोगा जी चुल्बूल पांडे स्टायल में बदमाश को पकरते नजर आये देखते ही देखते दरोगा जी का ये फोटो सोशल मीडिया पर बैरल हो गया पहले तो इस फोटो की खूब तारीफ हुई लेकिन धीरे धीरे अब ये फोटो हमीरपूर पुलिस की किरक्री भी करवा रहा है दर असल एक तरफ तो हमीरपूर पुलिस इस फोटो को लेकर अपनी पीड थप थपा रही थी तो बहीं दूसरी तरफ यूपी के तेज तर्राराई पीएस नवनी सिकेरा ने तंज मारते हुए हमीरपूर पुलिस के किये कराये पर पानी फेर दिया उन्होंने फोटो शेयर करते हुए लिखा कि दरोगा जी स्टेंट करने का इतना ही शौक था तो फिर ट्राई मार लेते फिल्मों में कसम से रैंबो की याद दिला दी इस घटना में सबसे दिल्चस्प बात तो ये रही कि हमीरपूर के एसपी श्लोक कुमार ने तो दरोगा शाजहा आली को इनाम दिने तक का एलान कर डाला थाना राठ के दिवानपुरा महले में कल एक रिंकु यादव नाम के हिस्ट्रीशीटर ने अपने चाचा के ऊपर जमीनी विवाद को लेकर अवैद असले से फाइरिंग की वहाँ पे स्थानिये चौकी इंचाज बगल में एक जाच करने के लिए गए हुए थे फाइरिंग की आवाद सुनते ही वह मौके पर तुरंट पहुंचे और उनके द्वारा उस हिस्ट्रीशीटर को दोड़ा के पकड़ लिया गया उसके पास से वह अवैद असला बरामत किया गया साथ ही कोई अप्रिया घटना होने से उनके द्वारा रोका गया इसके लिए उन्हें प्रशश्वी पत्र से सम्मानित भी किया जा रहा है और जो अभ्यूक्त है उसे गिरफतार कर नयाईकवर रक्षा में भेजा जा रहा है खर चलिए अब आपको इस फोटो के पीछे की पूरी कहानी समझा देते हैं हमीरपूर के राट कस्वे के रहने वाले आशा राम यादब का अपने रिष्टेदारों से जमीनी विवाद चला आ है बुदवार को जब आशा राम अपने घर के बार बैठे थे तभी उनका सगा बतीजर रिंकू यादब शराब के नसे में आधम का और अपने चाचा को जान से मारने के इरादे से गोली जलाने शुरू कर दी अचानक गोली चलने की आवाज सुनकर पास में ही मवजूद राठ थाने के एसाई शाजा अली मौके पर पहुँच गए और रिंकू यादब को धरदबोचा आपको बता दें कि रिंकू यादब राठ थाने का हिस्ट्री शीटर है उसके उपर करीब एक दर्जन मुकद में दर्ज हैं 22 मामले पर SI ने सफाई देते हुए कहा कि जब वो शातिर रिंकू को काबू कर रहे थे तभी किसी ने उनकी फोटो खीच कर वाइरल कर दी बहराल अपराधी को पकड़े दरोगा जी की ये फोटो खूब वाइरल हो रही है और लोग चटकारे लेकर फोटो पर कमेंट भी कर रहे हैं वीडियो आपको कैसा लगा हमें कॉमेंटर के बताईएगा बाकी खबरों के लिए देखते रहे है यूपी तक